हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investingwithhardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट में। अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि जितनी भी वीडियोज मैं अपलोड करूं आप लोगों तक नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले पहुंच जाए। बात करेंगे आज की वीडियो में चार रुपये साठ पैसे के शेयर की, जो कि ऑलरेडी 150 के लेवल से चार रुपये के लेवल पे आ चुका है, यानी कि कंपनी की तरफ से स्प्लिट जो है यहाँ पे दे दिया गया है। रिसेंटली ही स्प्लिट मिला है, दो परसेंट के आसपास की लास्ट क्लोजिंग में स्टॉक में गिरावट रही है, जहां उससे पहले दिन की क्लोजिंग चार रुपये सत्तर पैसे पे देखने को मिली थी। पांच दिन की बात करें तो स्टॉक में नौ परसेंट के आसपास की गिरावट है, जबकि एक महीने की अगर बात करें तो आठ परसेंट के आसपास की करेक्शन जो है स्टॉक में हो चुकी है। छह महीने का डाटा देखें तो चौरानवे परसेंट की करेक्शन है। ये जो लेवल था 150, यहाँ से स्टॉक सीधा आया है इस रेंज में, चार रुपए की रेंज में, और यहाँ पे कंपनी की तरफ से स्प्लिट दिया गया था, जिसकी वजह से स्टॉक में इतनी बड़ी एडजस्टमेंट आपको देखने को मिल रही है। एफएमसीजी सेक्टर की काफी कमाल की कंपनी है। मार्केट कैप देखेंगे तो 460 करोड़ के आसपास का है। बात करें अगर एक साल के रिटर्न्स की तो 92% नेगेटिव है। पाँच साल की बात करें तो 84% नेगेटिव, और मैक्सिमम रिटर्न्स भी देखें तो लिस्टिंग डेट के हिसाब से 73 के आसपास का ये स्टॉक था, और आज अगर आप देखें तो चार रुपए के आसपास है। बट लेकिन एक्चुअल में रिटर्न्स काफ़ी अच्छे बनाकर दे चुका है, क्योंकि स्टॉक में यहाँ पे स्प्लिट जब दिया गया था उसकी वजह से ये 150 के लेवल से फोर रुपीज़ के लेवल पे आ चुका, तो कहीं ना कहीं अच्छी कंपनी होने के बावजूद कंपनी ने यहाँ पे स्प्लिट दिया है। 52 वीक हाई करंट लेवल से अगर देखें तो पंद्रह रुपये उनहत्तर पैसे का और 52 वीक लो चार रुपये साठ पैसे का, तो स्टॉक इस टाइम अपने 52 वीक लो पे ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। अपडेट की बात करें तो देखिए, Sarveshwar foods bags a 127 million order after stock split bonus. तो कंपनी ने यहाँ पे स्प्लिट दिया है, बोनस दिया, उसके बाद अब यहाँ पे 127 मिलियन का बड़ा ऑर्डर कंपनी को मिला है। Sarveshwar foods has bagged an order from the KRBI CEO, a national level multi state cooperative society worth rupees 127 million और rupees 12.7 करोड़ for supplying non basmati white rice. तो एक एफएमसी सेक्टर की कंपनी है, इसका नाम है सर्वेश्वर फूड्स, और जिसको 127 मिलियन यानी कि 12.7 करोड़ का एक बड़ा ऑर्डर मिलता हुआ नजर आ रहा है after split and bonus. Shares of Sarveshwar food settled two percent lower at rupees four ninety, और उसके बाद से स्टॉक में आपको करेक्शन देखने को मिल रही है। नॉन बासमती राइस जो है ये सप्लाई करेगी यहाँ पे। It is, it has a full range of organic products with the brand name Nimbark. The Jammu based company is an ISO and USFDA certified company. It also has BRC biggest global standard for food safety, kosher, NPPO, USA and China, along with the NOP USDA organic certification for its products. तो कंपनी काफ़ी कमाल की है, एफएमसी सेक्टर की है, और एक बड़ा ऑर्डर कंपनी की झोली में यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल रहा है, जो कि स्टॉक को फर्दर पुश करने के लिए काफ़ी सही है।
अगर आप बैंक निफ्टी निफ्टी के अंदर ट्रेडिंग करते हैं, ट्रेडिंग को सीखना चाहते हैं, ट्रेडिंग से डेली का तीन से चार हज़ार तक का प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं, साथ में स्टॉक से रिलेटेड अपडेट्स रेगुलर पाना चाहते हैं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मेरे फ्री टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, जिसमें मैं डेली एक से दो डेमो कॉल देता हूं और इस एक से दो डेमो कॉल से आप प्रॉफिट प्लस लर्निंग दोनों ही कर सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। कंपनी के पोर्टफोलियो को अगर देखें तो इनकॉर्पोरेटेड इन 2004 जम्मू कश्मीर के अंदर is engaged in the manufacturing, trading and export of basmati rice which is a long grain rice with a fine texture. Company काफ़ी कमाल की है, मार्केट कैप 450 करोड़ का है, रिटर्न ऑन इक्विटी 4.14% है, रिटर्न ऑन कैपिटल 8.12% के आसपास का देखने को मिल रहा है। ऐसे में अगर हम देखें कि क्वार्टरली नंबर्स कंपनी ने कैसे पेश किए थे, तो जून क्वार्टर के अंदर कंपनी को ऑलमोस्ट 11.06 करोड़ के आसपास का ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखने को मिला था और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की अगर बात करूं तो 5.89 के अराउंड देखने को मिला था। ऐसे में अगर हम बात करें कि कंपनी के अंदर शेयर होल्डिंग पैटर्न क्या है, तो प्रमोटर्स के पास ऑलमोस्ट 54.91% स्टेक है। एफआईज ने सितंबर क्वार्टर के अंदर स्टेक अपना इंक्रीज कर दिया है और पब्लिक का स्टेक थोड़ा सा कम हुआ है, यानी कि जो स्टेक पब्लिक और प्रमोटर्स ने सेल किया वो सारा का सारा एफआईज ने कैप्चर कर लिया है। तो मौका अच्छा है, स्टॉक अपने 52 वीक लो पे है, तो इस स्टॉक को भी आप अपने रडार पे जरूर रख सकते हैं।